हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश। आज आज बहुत इन्वेस्टर्स परेशान होंगे कि Infosys में 10% की एक डाउनसाइड मूव देखने के बाद अब IT stocks पर और स्पेशली Infosys पर करना क्या चाहिए। हमारे साथ ET Now और ET Now Swadesh के मैनेजिंग एडिटर Nikunj Dalmia बने हुए सारे व्यूअर्स की उन क्वेरीज का जवाब देने के लिए। निकुंज, पिछले कुछ हफ्तों से जब हम बात कर रहे थे, खैर ये रिजल्ट्स ने तो बहुत ज़्यादा नेगेटिवली सरप्राइज किया, लेकिन आप ये बात कर रहे थे कि कहीं ना कहीं बाजार सबड्यूड नंबर्स को के लिए तैयार है और IT stocks इतने नहीं गिरेंगे। आप सरप्राइज हुए इन नंबर्स पर?
सबड्यूड नंबर्स के लिए तैयार है, मगर इतने ख़राब नंबर्स के लिए रेडी नहीं है। मार्केट में क्या होता है प्रियंका, एक्सपेक्टेशन मैनेजमेंट करना पड़ता है। अगर मार्केट के अंदर स्टॉक ऊपर क्यों जाता है, एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेशन से बहुत अच्छे नंबर आ गए। मार्केट क्यों नीचे जाता है, अचानक शॉर्ट टर्म में एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा ख़राब नंबर आ गए। Infosys ने Q3 में आकर के बोला था भाई हमने अपनी गाइडेंस बढ़ा दी है। उसका मतलब ये था कि उनको Q4 के अंदर विजिबिलिटी दिख रही थी, क्योंकि Infosys हमेशा एनुअल गाइडेंस देता है। तो Q3 में आकर के अगर आपने एनुअल गाइडेंस बढ़ाई, यानी कि जो क्वार्टर गया है उनमें उनको अच्छा रुख रख रहा था, मगर उन्होंने क्या डिक्लेयर करा? आपने जो जब आपने अपनी गाइडेंस दी थी तो आपने जनवरी में गाइडेंस दी थी पूरे तिमाही की, तो तीन महीने के अंदर क्या चेंज हो गया?
तो यानी तीन महीने में क्या चेंज हो गया?
और तीन महीने के अंदर ऐसा मुझे तो नहीं लगता कि बहुत बड़ा परिवर्तन आया है ग्लोबल मैक्रोज में या फिर क्लाइंट पोजीशनिंग के अंदर। तो क्या Infosys ने जो अपना बिजनेस आउटलुक दिया था, क्या उसके अंदर उन्होंने ओवर ऑप्टिमिज्म बिल्ट इन कर लिया था? मुझे लगता है वही हुआ था। अब आपको ये समझना है कि जी आज तो शेयर 10% से ज़्यादा नीचे का है, अब शेयर कहाँ जाएगा? ये 2003, 2023 की जो साइकिल है 2003 से कैसे डिफरेंट है, 2008 से कैसे डिफरेंट है, 2014-15 से कैसे डिफरेंट है? Because IT के अंदर हर पाँच, तीन से पाँच साल के अंदर कुछ ना कुछ स्लो डाउन आता है। तो क्या स्लो डाउन उन साइकिल से ज़्यादा रहेगा, क्या स्लो डाउन उन साइकिलों से कम रहेगा?
ओके,
और इस बार एक Infosys में हम एक कहावत बोलते थे, Infosys को जब जुकाम होता था तो पूरे मार्केट को बुखार होता था।
राइट।
तो आज ऐसा नहीं हुआ है। आज मार्केट में अगर आप देखें तो TCS 2% नीचे था, टेक महिंद्रा नीचे से ऊपर उछला था, KPIT उछला था। तो मार्केट में मुझे जो लग रहा है, जो सेल ऑफ हुआ है वो IT में नहीं हुआ है, वो Infosys में हुआ है।
Infosys तो खैर बड़ा ड्रैगर रहा, लेकिन ऐसे में आप रिटेल इन्वेस्टर करें क्या निकुंज? अगर आप ब्रोकरेज हाउसेस के टारगेट्स देखें तो 30-30% तक के डाउनग्रेड ब्रोकिंग हाउसेस ने दिए हैं। Infosys में आप क्या, क्या इतनी बड़ी गिरावट को देखने के बाद एक बॉटम आउट का प्रोसेस नियर टर्म में दिखता है क्या Infosys में?
देखिए 10% गिरने के बाद और बेचना नहीं चाहिए, मगर 10% यहाँ से और गिरता है तो खरीदना ही चाहिए, क्योंकि हम एक साल आगे की अगर बात करें, एक साल आगे की बात अगर हम करें तो मुझे लगता है कि काफ़ी क्लैरिटी आ जाएगी। हमें पता लग जाएगा कि एक प्रकार से मैक्रोज जो यूएस के कहाँ पे सेटल हो रहे हैं। हमें एक प्रकार से पता लग जाएगा कि एक साल आगे 2014 इलेक्शंस के पहले जो डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स हैं उनकी रणनीति क्या रहेगी। एक बात ज़रूर है कि जो IT की जो साइकिल जो मुझे समझ आ रहा है, जो मैंने Infosys के मैनेजमेंट से बात करी थी, TCS के मैनेजमेंट से बात करी थी, एक बात तो समझ में आ रहा है कि ये नॉर्मलाइजेशन ऑफ अर्निंग्स हो रहा है। देखिए, आपकी ग्रोथ थी आठ से बारह फीसदी सेक्टर की कोविड से पहले। कोविड सेक्टर के बाद वो होगी मिडिल डबल डिजिट, और माइंड यू प्रियंका, बेसिस काफ़ी बड़े हैं।
ओके,
यह कंपनी जो है वो करीब एक से डेढ़ बिलियन डॉलर क्वार्टर का प्रॉफिट करती है, तो काफ़ी बड़े बेसिस हो चुके हैं इनके।
right,
उस बेस के अंदर इनकी जो ग्रोथ कोविड की वजह से थी वह करीब करीब तीन से चार फीसदी बढ़ गई।
right,
अब जो ग्रोथ हो रही है वो प्री कोविड एरा में वापस नॉर्मलाइज हो रही है, तो जो ग्रोथ है हिस्टोरिकल ग्रोथ पर वापस आ चुकी है।
absolutely,
जब ग्रोथ हिस्टोरिकल वापस आ चुकी है तो वैल्यूएशन भी हिस्टोरिकल आएंगे, तो मुझे लगता है कि वापस होने वाला है वो।
राइट,
मगर आठ से दस परसेंट ग्रोथ इनकी रहेगी। तो आप अगर आप इस नज़रिए से सेक्टर को देखें कि हर दो तीन साल में एक बायबैक आ जाता है, हर दो तीन साल के you know हर दो तीन साल के अंदर एक अपटर्न मिलता है, एक डाउन टर्न मिलता है। अब जब डाउन टर्न में आप लेते हो, जो अपटर्न आता है तो आपको उसमें कमाई होती है, आठ से दस फीसदी आपको ग्रोथ मिलती है और एक बेहतरीन मैनेजमेंट है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इश्यूज नहीं है, कैश फ्लोज आपको मिलता रहता है, डिविडेंड इनके अंदर आता रहता है, ग्रोथ में वॉलेटिलिटी रहेगी मगर ग्रोथ रहेगी।
right,
तो उस प्रकार के नज़रिए से अगर आप देखते हैं तो मुझे लगता है कि IT के अंदर बने रहना चाहिए। मगर आप चाहते हैं कि भाई हर साल आपको पंद्रह बीस परसेंट अप्रिसिएशन मिले, पंद्रह बीस परसेंट ग्रोथ मिले, तो ये सेक्टर शायद अब एक मेच्योर सेक्टर है, उसके अंदर ये अब आपको उम्मीद नहीं करना चाहिए।
okay. तो Nikunj, क्या पूरे सेक्टर से उम्मीद ना करें? क्योंकि एक व्यू ये भी बन रहा है कि मिड कैप IT जहां जो जो अच्छी ग्रोथ दिखा रहे हैं, जो डिलीवर कर सकते हैं, उन पर आप अभी भी नजर रख सकते हैं।
ये देखिए, मिड कैप IT के अंदर हमेशा एक समस्या होती है, इनके अंदर बेस और बेस अलग होता है, दूसरा टैलेंट जो इनके अंदर होता है हमेशा बेस्ट नहीं होता है।
okay,
जो टैलेंट इंडियन किसी भी आप गाड़ी बना बनाते हैं तो आपको रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है। रॉ मटेरियल क्या होता है? दरवाजे के लिए प्लास्टिक होता है, इंजन के लिए लोहा होता है, टायर के लिए हवा होती है।
हम्म,
तो रॉ मटेरियल की जगह जो रॉ मटेरियल होता है उसके अंदर, IT के अंदर जो रॉ मटेरियल होता है वो होता है टैलेंट पूल। जो टैलेंट पूल अक्सर होता है वह टैलेंट पूल अक्सर बड़ी ब्रांडेड कंपनीज या बड़े ब्रांड्स के पास जाता है, हमने देखा है।
राइट,
तो मुझे लगता है जो टैलेंट रहेगा बड़ी कंपनीज के पास ही रहेगा। तो बड़ी कंपनीज में अगर रिस्ट्रिक्ट करें तो TCS है, कंफर्ट स्टॉक है, ग्रोथ उसकी है और मैनेजमेंट को चेंज को लेकर के मार्केट में चिंता नहीं है। Infosys में इसलिए और लोग डिसअपॉइंट हुए हैं बिकॉज सलिल साहब गाड़ी को पटरी पर ला चुके थे, गाड़ी फिफ्थ गियर में आ चुकी थी, अचानक उन्होंने यू टर्न लिया है। तो Infosys का जो मार्केट में जो कॉन्फिडेंस आया था वो चेंज हो गया। सेकंड, थर्ड टेक महिंद्रा, उसमें उम्मीद रखनी चाहिए।
okay,
उसमें उम्मीद इसलिए रखनी चाहिए बिकॉज वहाँ पे चेंज ऑफ गार्ड है, वहाँ पे बी एफ एस है, बिजनेस कम है, वहाँ पर चेंज ऑफ गार्ड और पी मल्टीपल सस्ता है और टेक महिंद्रा या महिंद्रा ग्रुप अपने IT businesses को ठीक करने का ट्राई कर रहा है।
हम्म, श्योर,
तो मुझे लगता है कि वो डार्क हॉर्स हो सकता है। विप्रो अभी एक, एक थोड़े कठिनाई के क्षेत्र में है।
कोविड के बाद उन्होंने एक रणनीति चेंज करी थी, मगर पिछले तीन क्वार्टर से विप्रो डिसअपॉइंट कर रहा है। तो जब कुछ IT companies disappoint नहीं कर रही थी, Wipro felt the heat the first, तो विप्रो इस समय मुझे लगता है वीक लिंक हो चुका है। HCL Tech क्वार्टर देखते हैं, बिकॉज उनके अंदर एक डिफरेंशिएटिंग पार्ट ये है कि उनका जो मार्जिन लोएस्ट रहता है, ग्रोथ हाईएस्ट रहती है, क्योंकि उनके पास एक बिजनेस है जिन्हें हम आईएमडी बिजनेस बोलते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट डेवलपमेंट बिजनेस। तो देखिए वो क्या होता है, because for that you have to wait.
So that means Nikunj, आपने ये जितनी कंपैरिजन बताई लार्ज कैप आईटी में, आपने बहुत सारे क्रूशियल फैक्टर्स हर बड़ी आईटी कंपनी के लिए बताए। इसमें ये तो एक क्लियरली दिख रहा है कि जिन भी आईटी कंपनीज का बीएफएसआई में एक्सपोजर होगा वहाँ थोड़े से हेडविंड्स रह सकते हैं।
BFSI exposure सब आईटी कंपनीज का होता है, बिकॉज मेन बिजनेस ही आपका बीएफएसआई का आता है।
I mean major major component.
तो आपको क्या देखना है, आपको ये देखना है कि भाई बीएफएसआई बिजनेस किसका ठीक है, बीएफएसआई बिजनेस किस क्षेत्र से आ रहा है, और बीएफएसआई बिजनेस जो आ रहा है वह खास करके बैंक्स में से कितना है। जिन कंपनीज में बैंक्स का बीएफएसआई बिजनेस ज़्यादा है, यूएस में ज़्यादा है, तो वहाँ पर थोड़ी सावधानी रखिए। अगर आपका बीएफएसआई एक्सपोजर है मगर यूरोप और यूएस, यूरोप और यूरोप और यूके में है, तो मुझे लग रहा है कि वहाँ पे कठिनाई का जो दौर है वह ठीक होने लगा है। चार छः महीने पहले हम बात करते हैं यूरोप में ठंड पड़ रही है, गैस नहीं है, लोग ठंडे पानी से नहा रहे हैं, फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। ठंड आई चली गई, गर्मी आ रही है।
Correct,
तो मार्केट में आज जो बड़ी समस्या लग रही है कल हम उसे भूल जाएंगे।
राइट,
तो मुझे लगता है कि इस समय यूरोप और यूके का जो बिजनेस था जहाँ पर लोग ये बात कर रहे थे, मुझे लगता है कि वहाँ लोग बात नहीं कर रहे हैं। From gas crisis और energy crisis in Europe, we are talking about regional bank crisis.
right,
तो ये तो चक्र, चक्र चलता रहेगा।
okay,
तो जो सबसे पहले इस समस्या में घुसा था वो सबसे पहले बाहर निकलेगा, बिकॉज सबसे पहले जो समस्या खत्म होगी वो यूके और यूरोप की खत्म होगी।
alright. तो इस केस से तो आईटी की भी समस्या सबसे पहले शुरू हुई, तो क्या समस्या वहां पर पहले खत्म होंगी?
नहीं, आईटी के अंदर जैसे मैंने आपको बताया कि हर कंपनी के अंदर अलग रुख है इस समय। विप्रो के अंदर एक मुझे लगता है कि बड़ी रिस्ट्रक्चरिंग हो रही है और होगी। I think they are they need to get their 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 mojo back. अंग्रेजी में बोलते हैं you have to get your mojo back. उनका मैजिक खत्म हो गया। HCL Tech मुझे लगता है कि एक कठिन दौर से गुजर चुका है, मगर एक दो क्वार्टर्स में हमें पता लगेगा कि आईएमडी बिजनेस कहाँ जा रहा है। Infosys का मुझे लगता है कि जो डी रेटिंग हुआ है वो उनकी ऑप्टिमिज्म और उन्होंने जो फॉरवर्ड आउटलुक दी थी उसको लेकर के उन्होंने जो आगे क्वार्टर की गाइडेंस दी है, वहाँ पर मार्केट बहुत डिसअपॉइंट हुआ है।
Okay,
आपने दिखाया कुछ, करा कुछ, बताया कुछ, ये कम्युनिकेशन ही तो होती है ना प्रियंका मार्केट के अंदर।
श्योर, right.
पी मल्टीपल क्या होता है, कम्युनिकेशन होता है। और टीसीएस के अंदर हालांकि टीसीएस डिसअपॉइंट करता आया है, मगर टीसीएस ने उम्मीदें ज़्यादा नहीं रखी। टीसीएस हमेशा कंजर्वेटिव रहा है।
So Nikunj, can we put up a case like this कि मैं आपसे पूछने भी वाली थी कि Infosys वर्सेस टीसीएस, इससे अब बहुत कंपेयर किया जा रहा है, तो यानी कहीं ना कहीं ये एक केस बनता है कंपेयर करने का।
मुझे लगता है दोनों स्टॉक्स में इस समय अवॉइड करना चाहिए। टीसीएस महंगा है, Infosys के अंदर अभी खतरे की घंटी बज चुकी है। मेरे हिसाब से डार्क हॉर्स इस साल का टेक महिंद्रा रहेगा।
Okay, so in nutshell Tech Mahindra, क्योंकि वहाँ चेंज ऑफ गार्ड भी है, वो एक बड़ा स्टॉक होगा टू वॉच आउट करने के लिए।
जी हाँ।
सो आईटी पर अभी व्यू अब यही रहेगा निकुंज का भी कि आप थोड़ा कॉशियस रहे और इस स्पेस में अभी भी बहुत सारे हेडविंड्स है, इसलिए थोड़ा दूर रखना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया Nikunj for all these analysis and inputs. बहुत बहुत शुक्रिया ये खास डिस्कशन देखने के लिए।